दोस्तों, आज की जो रेसिपी है ना, बहुत ही मज़ेदार सी होने वाली है। व्रत में खाने वाली ये रेसिपी है। आप इसे व्रत में खाने के लिए बनाएं या फिर कभी भी मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट के लिए बनाएं, एक बार ज़रूर बना के देखिए, आप सभी को बहुत पसंद आने वाला है। क्योंकि ये जो रेसिपी है ना, बिना साबूदाने को भिगोए ही बनेगी और बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बनके तैयार होती है। व्रत में हमें कुछ ऐसा खाने का मन होता है जो कि जल्दी से बन भी जाए और बहुत ही बढ़िया सा हो। एक बार हम खाएं, दिन भर हमारा पेट भरा भरा सा रहे और एनर्जी हमें मिलती रहे। तो ये जो रेसिपी है ना, ऐसा ही रेसिपी है। एक बार आप इसे बना के खाइएगा तो व्रत में पूरे दिन आपको भूख नहीं लगेगा और पेट भरा भरा सा रहेगा। इतना ये बढ़िया हेवी रेसिपी बन के तैयार होता है। तो चलिए इसे बनाना कैसे है देख लेते हैं। तो ये देखिए, गैस पे मैं एक पैन गरम होने के लिए रखी हूँ। पैन में मैं एक छोटी कटोरी साबूदाना डाल देती हूँ। ये साबूदाना जो है ना, भीगा हुआ नहीं है, ऐसे ही है। और मीडियम साइज़ का जो साबूदाना होता है ना, वही है। आपके पास अगर छोटा वाला है तो वो भी ले सकते हैं। तो ये देखिए, एक कटोरी मैं साबूदाना डाल दी और इसको मैं पहले ही कपड़े पे डाल के पोंछ ली थी ताकि इसमें पाउडर वाउडर लगा जो हो वो निकल जाए। अभी मैं इसमें दो हरा मिर्च डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से तीखा थोड़ा कम या ज़्यादा रख सकते हैं। उसके बाद आधा कटोरी मैं इसमें मूंगफली डाल रही हूँ। ये कच्चा मूंगफली है तो इसको भी हम डाल लेंगे साबूदाने के साथ ही। तो अब हम गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे और इन तीनों चीज़ों को बढ़िया से भूनेंगे। तीन से चार मिनट लगेगा भूनने में और ये बढ़िया से भून जाता है। साबूदाने को इतना देर तक आप भूनिए कि ये क्रिस्पी हो जाए और मूंगफली भी साथ में हम डाले हुए हैं तो मूंगफली भी चटकने लगे और आसानी से मूंगफली का छिलका निकलने लगे। इतना देर तक आप इसे भूनिए। तो तीन से चार मिनट का भी टाइम लग सकता है या फिर पाँच मिनट भी लग सकता है, क्योंकि गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए हम भूनेंगे, क्योंकि मूंगफली भी कच्चा है और साबूदाना भी कच्चा है, इसे हमने भिगोया नहीं है तो इसे भूनना बहुत ज़रूरी है। अच्छे से भूनेंगे तो ये क्रिस्पी होगा और फिर इसे हमें पीसना भी है तो बढ़िया से जब ये क्रिस्पी हो जाएगा तभी ये अच्छे से पीस पाएगा, तो इसलिए इसे आप अच्छे से भूनिए। तो ये देखिए, चार से पाँच मिनट के आसपास हुआ है और ये बढ़िया से भून गया है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, मिर्ची के ऊपर भी कलर आ गया है और ये जो मूंगफली है इसमें भी क्रैक आने लगा है। तो मैं आपको थोड़ा पास से दिखाती हूँ। ये देखिए, मिर्ची के ऊपर भी कलर आ गया है और मिर्ची थोड़ा सॉफ्ट भी हो गया है। तो ये देखिए, हम जो तीनों सामान इसमें डाले थे, मूंगफली, साबूदाना और ये मिर्ची, ये तीनों अच्छे से भून गया है। ये देखिए, मूंगफली में भी क्रैक्स आने लगे हैं और बढ़िया से ये भी भून गया है। तो इतना ही हमें भूनना है कि ये अच्छे से पीस जाए और इसमें कच्चा फ्लेवर कुछ भी नहीं आए, इतना आपको इसे भूनना है। तो ये भून गया है, गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं। तो ठंडा जब बढ़िया से हो जाए फिर आप इसे मिक्सी के जार में डाल के पीसें। तो ये देखिए, मूंगफली का छिलका आसानी से निकल रहा है।
इसका मतलब है कि मूंगफली हमारा बढ़िया से भून गया है। मूंगफली अच्छे से भून जाता है ना तो उसका छिलका निकलने लगता है ठंडा होने के बाद। तो अभी हम मिर्ची जो इसमें डाले थे उसको साइड में रख दिए हैं और ये जो साबूदाना है और मूंगफली है इसको हम मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र करेंगे और बिना पानी डाले इसे हम पीसेंगे। बढ़िया से एकदम पाउडर जैसा बना लेना है। तो ये जब अच्छे से भून जाता है ना तो आपको पीसने में परेशानी नहीं होगी, बहुत ही आराम से पीस जाता है और बहुत ही बढ़िया से तुरंत में ये पीस जाएगा, पाउडर जैसा बन जाएगा। बहुत ही आराम से ये पीस जाएगा क्योंकि ये एकदम क्रिस्पी है। तो अगर आप कोई भी चीज़ पीसते हैं तो उसे आप पानी में दो तीन घंटे के लिए सोख करके पीसते हैं तो आराम से पीसता है, या फिर आप उसे भून के पीसते हैं तो क्रिस्पी हो जाता है तो आराम से पीस जाता है। तो इसलिए मैं इसे भूनी हूँ ताकि ये क्रिस्पी हो जाए और पीसने में कोई परेशानी ना हो और जब हम इसका नाश्ता बनाएं तो टेस्टी भी लगे खाने में, क्योंकि भुना हुआ है तो बहुत ही बढ़िया इसमें टेस्ट आ जाता है। तो बढ़िया से मैं इसे पीस ली, मोटा नहीं रखिएगा, एकदम बढ़िया से पीस लीजिएगा पाउडर जैसा। इसको मैं एक बाउल में निकाल ली और अब मैं इसे साइड में रखती हूँ। फिर से मैं मिक्सी का जार ले ली और अब आप देखिए एक बड़े साइज़ का कच्चा आलू था, उसका मैं छिलका निकाल दी थी और उसको मैं मोटे टुकड़ों में काट के पानी में रखी हूँ ताकि आलू काला ना पड़े। तो अब मैं आलू निकाल लेती हूँ पानी से और इसको मैं मिक्सी के जार में डाल लेती हूँ। तो इस तरीके से आप कच्चे आलू में पानी डाल के रखेंगे ना तो आलू काला नहीं पड़ता है। ऐसे ही रखेंगे काट के या फिर छील के तो ये काला पड़ जाता है। अब हम इसमें मिर्ची जो भुने थे उसको भी डाल देंगे और इसी के साथ थोड़ा सा हम इसमें अदरक का टुकड़ा भी डाल लेंगे और बिना पानी डाले इसे हम पीसेंगे, क्योंकि आलू में बहुत सारा पानी होता है तो आपको पानी डाल के पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऐसे ही ये आराम से पीस जाएगा। ये देखिए मैं इसे पीस ली और बिना पानी डाले ही बहुत ही बढ़िया से पीस गया है। तो साबूदाने और मूंगफली का पाउडर जो बना के रखे थे उसी में हम ये आलू का पेस्ट भी डाल लेंगे। मिक्सी के जार में थोड़ा सा पेस्ट लगा हुआ था तो मैं एक चम्मच जितना पानी डाल के और उस पेस्ट को निकाल के इसमें डाल ली। अभी पहले हम इसको मिला के देखते हैं, उसके बाद बाकी का पानी इसमें हम डालेंगे, क्योंकि आलू में बहुत सारा पानी होता है और आलू का पेस्ट इसमें हम डाले हैं। तो पहले एक बार हम इसे अच्छे से मिला के देख लेते हैं ताकि हमें अंदाज़ा लग जाए कि इसमें और हमें कितना पानी डालना है। तो ये देखिए आलू का पेस्ट डाल के मैं बढ़िया से मिला ली और अभी ये बहुत गाढ़ा है क्योंकि साबूदाने का पाउडर है इसमें और मूंगफली का पाउडर है, तो साबूदाने का पाउडर जो होता है ना बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है, तो इसलिए आलू का जो पेस्ट था उसका पानी सारा एब्जॉर्ब कर लिया है और बहुत ही बढ़िया से गाढ़ा बन के तैयार है ये पेस्ट।
तो अब हम इसमें स्वाद अनुसार सेंधा नमक डालेंगे और बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ता, ये दोनों को भी अच्छे से मिला लेंगे। आप अगर जीरा खाते हैं तो जीरा भी डाल सकते हैं या फिर ब्लैक पेपर खाते हैं तो काली मिर्च को कूट के भी डाल सकते हैं। ऐसे व्रत में खाने के लिए है तो बहुत ज़्यादा मसाला मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ और हल्का फुल्का ही मसाला का यूज़ करूँगी। अच्छे से मिला लेने के बाद ये देखिए बहुत ही गाढ़ा है, थोड़ा सा पानी और हम डालेंगे। मतलब एक कटोरी साबूदाना और आधा कटोरी मूंगफली का यूज़ की थी मैं, तो इसमें मैं डेढ़ कटोरी लगभग पानी डाली हूँ। और ये बढ़िया से हम इसे मिला लेंगे। अभी थोड़ा सा पतला बना के रखेंगे क्योंकि पाँच से सात मिनट के लिए इसे हम रेस्ट देंगे तो ये और अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। तो देखिए थोड़ा थोड़ा मैं पानी डाल के मिलाती जा रही हूँ क्योंकि एक ही बार में ज़्यादा पानी डाल देंगे तो हो सकता है गीला ये हो जाए, ज़्यादा गीला, फिर हमें नाश्ता बनाने में परेशानी हो सकती है। इसलिए थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालिएगा और इसे अच्छे से मिलाते जाइएगा। लम्स बिल्कुल भी नहीं पड़ता है, बहुत ही आराम से इसमें जो पानी डालेंगे वो मिल जाता है। ये देखिए अभी भी ये गाढ़ा ही है पेस्ट। तो हमें इसी तरीके का कंसिस्टेंसी चाहिए क्योंकि हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ेंगे तो ये जो है ना थोड़ा सा गीला दिख रहा है, ये और गाढ़ा हो जाएगा क्योंकि साबूदाने का पाउडर है इसमें, तो ये जो थोड़ा सा गीला दिख रहा है ये सारा पानी साबूदाने का पाउडर एब्जॉर्ब कर लेगा और ये और गाढ़ा हो जाएगा। तो अभी हम पाँच मिनट के लिए पेस्ट को रेस्ट पे छोड़ दिए हैं, तब तक हम नाश्ते के साथ खाने के लिए एक डिप बना लेते हैं। तो ये देखिए एक छोटी कटोरी में दही डाल ली एक बाउल में और इसको मैं पहले फेंट लेती हूँ क्योंकि दही गाढ़ा है और इसमें थोड़े से थक्के भी है तो ये फिट जाएगा तो बहुत ही बढ़िया सा एकदम क्रीमी कंसिस्टेंसी का दही बनके तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए मैं दो से तीन मिनट के लिए फेंट ली और बहुत ही बढ़िया से एकदम पतला गाढ़ा दही बनके तैयार है। इसमें हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ खीरा डाल देते हैं और अब मैं इसमें बारीक काटा हुआ टमाटर डाल रही हूँ। आधा टमाटर का मैं बीज निकाल दी थी और बारीक काट के मैं रखी थी, इसको डाल लेती हूँ और इसी के साथ मैं थोड़ा सा सेंधा नमक डाल दूँगी। और अब हम इसमें धनिया पत्ता डालेंगे और हरा मिर्च आपको पसंद हो तो हरा मिर्च डाल लीजिए या फिर लाल मिर्च का पाउडर डाल लीजिए। अच्छे से मिला लेंगे। और ये देखिए फटाफट से डिप बन के तैयार है नाश्ता के साथ सर्व करने के लिए। आप चाहे तो हरी चटनी भी बना के उसके साथ भी सर्व कर सकते हैं, पर ये जो डिप है ना बहुत जल्दी से बन जाता है और जो हम नाश्ता बना रहे हैं ना उसके साथ खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। थोड़ा सा मैं हरा मिर्च बारीक काट के रखी थी, ये डालना भूल गई थी, इसको भी डाल दी और अच्छे से मिला ली। अब हम इसको साइड में रखते हैं।
और देख लेते हैं साबूदाने का बैटर जो बना के रखे हैं पेस्ट वो कैसा है। तो ये देखिए पाँच मिनट के लिए इसे मैं छोड़ दी थी और ये जो साबूदाने का पाउडर था सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया और बढ़िया से गाढ़ा हो गया है। तो इस तरीके से पाँच मिनट के लिए ज़रूर छोड़ेगा क्योंकि साबूदाने को हमने क्रिस्पी करके भूना था और फिर पाउडर बना के रखा था, तो इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे तो ये जो दाना थोड़ा सा होगा ना ये अच्छे से फूल जाएगा। तो साबूदाने का तो ऐसे हमने पाउडर बनाया था, फिर भी थोड़ा बहुत दाना इसमें रह जाता है तो ये बढ़िया से फूल जाए, इसके लिए पाँच मिनट के लिए आपको रेस्ट पे रखना है। उसके बाद आप एक कढ़ाई ले लीजिए या फिर पैन ले लीजिए और इसमें दो या तीन चम्मच घी डाल लीजिए। आप इसे तेल में भी बना सकते हैं, पर व्रत में खाने के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा मैं इसमें घी डाल ली, दो ही चम्मच घी डाली हूँ और हाथ को मैं गीला कर ली और अब हम इसका टिक्की बनाएंगे। तो इसीलिए बैटर को मैं ज़्यादा गीला नहीं करी थी, मतलब ज़्यादा पतला नहीं बना के रखी थी, थोड़ा गाढ़ा ही रखी थी, ताकि हम जब टिक्की बनाएं तो शेप जो दे वो आराम से हाथ से दे सके। तो ये देखिए हाथ गीला कर लेंगे, थोड़ा सा हम इस मिश्रण से पाट ले लेंगे और हथेली पे इस तरीके से फैला के टिक्की का शेप देंगे और इसे हम पैन में डाल देंगे। बहुत ही कम तेल या घी आपको लगेगा और बहुत ही बढ़िया सा ये नाश्ता बनके तैयार होता है। एकदम ऊपर से क्रिस्पी बनेगा और बहुत ही मज़े की ये खाने में लगता है। तो आप इसे व्रत में खाने के लिए बनाएं या फिर ऐसे भी कभी नाश्ता बनाना हो तो फटाफट से आप इसे बनाएं और सर्व करें दही के साथ, रायता के साथ या फिर हरी चटनी के साथ। बहुत ही बढ़िया खाने में लगता है। मूंगफली जो हमने डाला है उसकी वजह से इसमें टेस्ट और बढ़ जाता है और बहुत ही बढ़िया सा यह नाश्ता बनके तैयार होता है। तो ये देखिए एक बैच का टिक्की जो है मैं इसे डाल दी पैन में और एक साइड से मैं इसे सिकने देती हूँ दो से तीन मिनट के लिए। उसके बाद हम इसे पलटेंगे। नीचे की साइड से जब आपको लगे कि इसमें कलर आ गया है फिर आप इसे पलटिए, क्योंकि कच्चा ही रहेगा और आप पलटेंगे ना तो हो सकता है टूट जाए, क्योंकि इसमें बाइंडिंग बहुत ज़्यादा है नहीं। तो एक साइड से जब ये क्रिस्पी हो जाए, कलर बढ़िया से आ जाए, फिर आप इसे पलटिएगा, नहीं तो टूट सकता है। आलू है इसमें और मूंगफली है और साबूदाने का हमने पाउडर लिया है तो इसमें बहुत ज़्यादा बाइंडिंग नहीं है, तो इसलिए आप एक साइड से बढ़िया से क्रिस्पी होने दें, उसके बाद ही पलटे और फिर दूसरे साइड से भी क्रिस्पी हो जाए फिर आप इसे पलटे। तो उलट पलट के अच्छे से इसे गोल्डन ब्राउन या फिर बढ़िया से क्रिस्पी होने तक इसे आप पका लीजिए। ये देखिए बहुत ही कम तेल या घी लगेगा और बहुत ही बढ़िया सा करारा क्रिस्पी ये टिक्की बनके तैयार हो जाएगा। तो मैं तो इसे थोड़ा छोटा-छोटा ही बनाई हूँ और एक बैच में तीन चार डाल के तो मैं इसे टिक्की जैसा बना ली। आप चाहे तो एक ही बार में थोड़ा सा बड़ा बना सकते हैं, दो या तीन करछी डाल के। तो उस तरीके से बनाना हो तो बैटर थोड़ा सा पतला रखिएगा और एक ही बार में थोड़ा ज़्यादा बैटर डाल के और थोड़ा सा फैला दीजिएगा, जैसे डोसा को फैलाते हैं वैसे ही, पर पतला नहीं फैलाइएगा, थोड़ा सा मोटा ही रखिएगा। और इस तरीके से भी बना सकते हैं पैनकेक जैसा।
पर मैं आपको क्लियर कर दूं कि पैनकेक जैसा बनाएंगे तो बैटर थोड़ा सा पतला रखिएगा और पैनकेक थोड़ा सा बड़ा होता है तो हो सकता है पलटने में वो टूट भी जाए। पर इस तरीके से टिक्की जैसा बनाइएगा ना तो टूटने का बिल्कुल भी डर नहीं रहेगा और आराम से इसे पलट सकते हैं, जितना मन चाहे उतना इसे आप क्रिस्पी भी कर सकते हैं, क्योंकि ये टिक्की जैसा है, पतला है तो बहुत ही आराम से ये पक जाएगा, क्रिस्पी भी हो जाएगा। तो मैं जो रेसिपी बनाती हूँ ना, मुझे लगता है कि यहाँ पे गड़बड़ी हो सकती है, यहाँ पे ऐसे करेंगे तो ख़राब हो जाएगा, यहाँ पे ऐसे करेंगे तो अच्छा बनेगा, तो वो भी मैं आप सबके साथ शेयर कर लेती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और ये देखिए सारा टिक्की मैं बना ली। आप इसका क्रिस्पीनेस देख सकते हैं कितना क्रिस्पी है ऊपर से और अंदर से भी बहुत ही बढ़िया से पका है, क्योंकि गैस का फ्लेम हमने मीडियम करके पकाया है और बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी नाश्ता बनके तैयार हुआ है। तो इस तरीके से बना के देखिएगा, आप सभी को बहुत पसंद आएगा। आप इसे व्रत में खाने के लिए बनाएं या फिर ऐसे ही ब्रेकफास्ट में खाने के लिए कभी भी बनाएं, लेकिन एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, आप सभी को बहुत पसंद आने वाला है।